सुख्जिंदर रंधावा जी, गोविन दोतासरा जी, अशोक गेलोड जी, सचिन पाइलट जी, श्रीमती शिमला नायक जी, अनकुर मिग्लानी जी, सिहाग जी, हमारे कैंडिडेट्स, गोविद राम, मेगवाल जी, कुलदीप इंदोरा जी, कॉंग्रेस पार्टी के वरिष्ट नेता, भाई और बेहनों, हमारे प्यारे कारे करता, बबबर शेर, जो कॉंग्रेस पार्टी की विचार धारा के लिए, जान देनों को त्यार होते हैं, और प्रेस के हमारी मित्रों, देश में सबसे बड़ा मुद्धा कौन सा है, बेरोजगारी, किसी से भी पूछो, यात्रा में मैंने हजारों लोगों से पूछा, सबसे बड़ा मुद्धा कौन सा है, खट जवाब आता है बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा है दूसरे नंबर पे कौन सा है दूसरे नंबर पे महंगाई दूसरे नंबर पे 90% लोग आपको कहेंगे पहले नंबर पे बेरोजगारी दूसरे पे महंगाई अब आपने एक चीज नोट की होगी कि हिंदुस्तान की जनता से अगर आप पूछें तो वो आपको बताएंगे पहले नंबर पर भेरोजगारी दूसरे नंबर पर महंगाई मगर अगर आप हिंदुस्तान के मीडिया से पूछेंगे या मीडिया को देखेंगे तो आपको लगेगा सबसे जरूरी मुद्दा अम्बानी जी की शादी है उदर आपको विदेश से हजारों लोग आते हुए देखेंगे 24 घंटा मीडिया में आपको नरेंद्र मोदी जी का चहरा दिखेंगे कभी वो समुदर के नीचे जाएंगे कभी हेलिकॉप्टर में सी प्लेन में उड़ते हुए दिखेंगे कभी थाली बजाते हुए दिखेंगे कभी मोबाइल फोन की लाइट बज़त दिखाने को बोलेंगे तो ये सवाल कुछ समय से मैं अपने आप से पूछ रहा था कि ये जो मीडिया है इसका काम जनता की आवाज उठाने का है है नहीं मगर ये जनता की आवाज जनता के मुद्दों के बारे में कभी बोलते ही नहीं है कभी नहीं बोलते अब इनकी गलती नहीं है ये बिचारे बोलना भी चाहें इनके मालिक इनको नहीं बोलने देंगे अरब पती मालिक जिनका कंट्रोल है वो इनको बोलने नहीं देंगे मगर एक और एक और बात मुझे पता लगी कुछ महीने पहले मैंने अब मीडिया के बारे में हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कंपनियों के बारे में प्राइवेट हस्पतालों के बारे में प्राइवेट कॉलेज उनिवर्सिटी के बारे में इनके मैंने आकड़े निकालने शुरू किये मैं सोच रहा था कि पता लगाता हूँ ये मीडिया में कौन लोग बैठे हैं कि ये जनता की बात करते ही नहीं है सवाल था आज मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूँ हिंदुस्तान में पिछडे वर की 50% अबादी है तक्रीबन कोई जानता नहीं है मगर कहा जाता है कम से कम 50% पचास परसें आदिवास्चियों का 8% गलितों का 15% माइनॉरिटी 15% गरीब जेनरल कास्ट के लोग तक्रीबन 5% मतलब 90% से जादा हिंदुस्तान की अबादी या पिछडे वर की है या दलित आदिवासी गरीब जेनरल कास्ट के भाई और मैंनों मैंने मीडिया कंपनी के सारे के सारे मालिकों की लिस्ट निकाली और इनके जो सीनियर पत्रकार है जो बड़े बड़े अंकर है पूरे हिंदुस्तान में मैंने इनकी लिस्ट निकाली आपको आस्चरिय होगा कि हिंदुस्तान के मीडिया के मालिकों की लिस्ट में और सीनियर मैनेजमेंट की लिस्ट में एक पिछड़े वर्ग का व्यक्ति नहीं है एक नहीं है मतलब 50% आबादी जिनकी है जो देश को चलाते हैं मेहरत करते हैं उनमें से एक व्यक्ति हिंदुस्तान की मीडिया में आपको नहीं दिखाई देगा गलित 15% एक व्यक्ति एक गलित व्यक्ति आपको मीडिया में नहीं दिखाई देगा आदिवासी 8% एक आदिवासी आपको सीनियर मीडिया में मालिकों की लिस्ट में नहीं दिखाई देगा गरीब जनरल कास के लोग नहीं दिखाई देगे माइनॉरिटी के कोई लोग नहीं दिखाई देंगे ये 2-3 परसेंट लोग मीडिया में रोजगार पाते हैं 15-20 लोग मीडिया को कंट्रोल करते हैं और 24 घंटा ये ही 50-60 लोग नरेंद्र मोदी जी की जय करते हैं अब सवाल उठता है कि 90 परसेंट जनता इसमें तो ही नहीं तो सबसे पहली बात ये जो मीडिया वाले लोग है ये आपके नहीं है ये हिंदुस्तान के पिछड़े वर्क के गलितों के आदिवासियों के ये आपके नहीं क्योंकि अगर ये आपके होते तो पिछड़े वर्क के लोग मीडिया की बड़ी बड़ी कंपनीज के मालिक होते एंकर्स होते सीनियर मैनेजमेंट में होते और चोबिस घंटा जो देश के असली मुद्दे हैं इनके बारे में आपको कभी दिखेगा नहीं किसानों का एजिटेशन हुआ किसान सडक पे उतर गए हर्याना, पंजाब, राजस्तान मध्यप्रदेश पुरे देश में और मीडिया में क्या आता है आतंकवादी है मीडिया में आता है और बीजेपी के लोग कहते हैं आतंकवादी है बेरोजगारी की बात कभी नहीं आएगी महिंगाई की बात कभी नहीं आएगी इनका काम आपका ध्यान भटकाने का है ये सिर्फ चाहते हैं कि पिछड़े वर्ग के मुद्दे किसानों के मुद्दे गरीबों के मुद्दे नैशनल और रीजनल मीडिया पे ना आए और इनके जो मालक है इनको करोनों रुपे सरकार देती रहती है मीडिया में आपका कोई नहीं अब बताइए हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कंपनियों में दोसो सबसे बड़ी कंपनिय हैं एक पिछड़े वर्ग का व्यक्ति नहीं मिलेगा एक दलित नहीं मिलेगा एक आदिवासी नहीं मिलेगा एक गरीब जेनरल कास का व्यक्ति नहीं मिलेगा नरेंद्र मोधी जी ने इन लोगों के 16 लाख करोड रुपे माफ किये हैं अब आप कहोगे 16 लाख करोड रुपे कितना होता है इतना बड़ा नंबर है आपको और हमें पता ही नहीं लगता कितना बड़ा है मैं बताता हूँ आपको नरेंद्र मोधी जी ने हिंदुस्तान के 25 सबसे अमीर लोगों का इतना कर्जा माफ किया जितना 24 साल मनरेगा में लगता है समझे बात जितना 24 साल में मनरेगा में जाता है उतना पैसा नरेंद्र मोधी जी ने 15-20 लोगों का कर्जा माफ किया देखें पहली लाइन में 3, 6, 9, कितने लोग हैं पहली लाइन में तकरीबन 20 लोग होंगे पहली लाइन में 20 लोग है हिंदुस्तान की हालत समझ नहीं है तो मैं बताता हूँ आपको हिंदुस्तान के सबसे अमीर 22 लोगों के पास उतना ही धन है जितना 70 करोड़ लोगों के पास है एक तरफ 70 करोड़ लोग उसमें पिछड़े वर के लोग, दलित, आदिवासी, गरीब जनरल कास के लोग और दूसरी तरफ 22 लोग 70 करोड़ लोग क्या कह रहे है 70 करोड़ में से किसान कह रहे है हमारे को MSP दे दीजिए युवा कह रहा है हमें रोजगार दे दीजिए महिला कह रही है महंगाई से हमें बचाईए कोई सुनने वाला नहीं कोई सुनने वाला नहीं नरेंद्र मोदी सीधा कह देते हैं मैं किसानों को MSP नहीं दूँगा बिना जिजक के मैं नहीं दूँगा और पिर कहते हैं वो तो आतंकवादी हैं वाइदा किया था दो करोड युवाओं को रोजगार दूँगा पंद्रा लाक रुपए दूँगा बैंक अकाउंट में पंद्रा लाक रुपए से जादा आपके जेब से उठा के ले गए GST, नोट बंदी, लाक रुपए पहली बार किसान टैक्स देता है इंदिया, हिंदुस्तान की हिस्ट्री में पहली बार किसान टैक्स दे रहा है और जितना टैक्स आप देते हो GST में उतना यद्यानी देता है यह आपने शर्ट खरी दी 18% GST आप दोगे यही शर्ट अगर अंबानी या अदानी खरी देगा वो भी 18% ही देगा तो धन आपका वो अरब पती है और जितना टैक्स किसान देता है उतना वो देता है तो अब सवाल उठता है कि BJP ने लाकों करोड रुपे अरब पतीयों को दे दिये वो कहते हैं मैं पिछडे वर्क का हूँ अगर आप पिछडे वर्क के है तो मीडिया में पिछडे वर्क का कोई नहीं हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कंपनियों में पिछले वर्क कोई नहीं हिंदुस्तान को नब्बे लोग चलाते हैं आये सबसर हैं दिल्ली में बैठते हैं बजट वो बाटते हैं मैंने आपने निकाले नब्बे में से पिछडे वर्क के कितने तीन अब आदी पचास परसेंट और नब्बे में से तीन और अगर बजट की बात करें तो अगर सो रुपए का बजट होता है सो रुपए का बजट बढ़ता है पांच परसेंट पिछडे वर्क के अपसर निर्णे लेते हैं 15% परसेंट दलित है 1% 100 रुपए में से एक रुपए का निर्णे दलित अपसर लेता है आदिवासी 8% 100 रुपे में से 10 पैसे आदिवासी अपसर लेते हैं तो कौनसे पिछडों की सरकार है कौनसे दलित की अपसरकार है कौन से आधिवासी की सरकार है कौन से गरीब जेनरल कास की सरकार है उनका तो आप कर्जमाफ नहीं करते 50% पिछड़े वर्ट के लोग है उनका आपने एक रुपिया कर्जमाफ नहीं किया किसानों का कहीं भी आप कर्जमाफ नहीं करते मजदूरों का कहीं नहीं करते आप किसान का बेटा शिक्षा के लिए बैंक लोर लेता है उसका कर्जा माफ कभी नहीं होगा मगर अदानी अमबानी जैसे लोगों का 16 लाक करोर रुपे हो जाएगा 24 गंटा मीडिया बात करेगी कभी आपको क्रिकेट दिखाएगी कभी आपको बॉलिवोड के स्टार्ट दिखा देगी यहान इदर उदर करवाएगी और फिर आपका जी एसटी का पैसा सीधा उन्हीं 20-25 लोगों के जेब में जाता है तो सवाल उठता है कॉंग्रेस पार्टी को क्या करना है गरीबों को पिछडों को दलितों को आदी वासियों को उठा के देदेंगे और आप देखना चुनाओ जी इतने के बाद जब हम यह करेंगे तो सारा का सारा मीडिया कहेगा कि देखो आप किसान की आदत बिगाड़ रहे हो आप मजदूरों की आदत बिगाड़ रहे हो हमने मनरेगा किया मेहनत करके मजदूर को पैसा मिलता है फ्री में नहीं मिलता सारी कि सारी मीडिया कहती है नहीं देखो यू पी ए की सरकार मजदूरों की आदत बिगाड़ रही है अलसी बना रही है मगर जब हिंदुस्तान के अरब पतियों का कर्जा माफ होता है तो उनकी आदर नहीं बगड़ती वो आलसी नहीं होते तो पांच वाइदे हमने आपसे किये मैं उनको पढ़ लेता हूं सबसे पहले आज तक कोई नहीं जानता कि पिछणों की कितनी अबादी है दलितों की कितनी अबादी है आदिवासियों की कितनी अबादी है कोई नहीं जानता तो हमारा पहला काम जाती जनगरना चोट लगती है डॉक्टर कहता है एकसरे करो चोट हिंदुस्तान में जनता को लग रही है जाती जनगर्ना और एकनोमिक सर्वे और हिंदुस्तान के जो धन है उसका सर्वे हम कराएंगे पता लगाएंगे पिछड़े बर्थ के कितने लोग गरीब जेनरल कास्ट के कितने लोग दलित कितने आदिवाची कितने माइनॉरिटी कितने और पता लगाएंगे हिंदुस्तान का धन कितने लोगों के हाथ में है किन लोगों के हाथ में है हर संस्ता को देखेंगे मीडिया को देखेंगे बड़ी-बड़ी कमपनियों को देखेंगे सरकारों को देखेंगे पता लगाएंगे क्या सच मुच में पिछणों की भागीदारी है गलेतों की भागीदारी है आदिवासियों की भागीदारी है गरीब जेनरल कास की भागीदारी है और जाती जन्गर्ना से दूद का दूद पानी का पानी हो जागा सब पता लग जाएगा दूसरा काम देखिए मेरे दमाग में एक नंबर है नरेंद्र मोदी जी ने 16 लाख करोड रुपया 22-25 लोगों का कर्जा माफ किया है मैं उस नंबर को लिए चल रहा हूँ अगर नरेंद्र मोदी जी ने अरब पतियों का कर्जा माफ किया उनकी मदद की तो हम हिंदुस्तान के हर गरीब की मदद करेंगे उसकी रक्षा करेंगे तो हमारा दूसरा काम हिंदुस्तान की हर गरीब हर गरीब परिवार में एक महिला को अच्छी तरह सुनिए हिंदुस्तान के हर गरीब परिवार में एक महिला को कॉंग्रेस पार्टी की सरकार साल का एक लाख रुपिया बैंक अकाउंट में डाल दीगी आप अगर गरीब हो चाहे मजदूरी करते हो चाहे मजदूरी करते हो चाहे खेती करते हो चाहे छोटे चोटे कार खाने में काम करते हो अगर आप घरीब परिवार हो आपके परिवार में एक महिला को महीना का 8500 रुपया साल का 1,00,000 रुपया सरकार बैंक अकाउंट में डाल देगी और उस दिन तक डालेगी मज़े की बात सुनिये और उस दिन तक डालेगी जिस दिन तक आप गरीबी रेखा से निकल जाओगे अगर आप गरीबी रेखा के नीचे हो आपके बैंक अकाउंट में हर साल एक राख रुपया 8,500 रुपया महीने का खटा-कट, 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 खटा-कट आता रहेगा और एक जटके से एक जटके से इंदुस्तान से हम गरीबी को मिटा देंगे अब दूसरा काम दूसरा काम नरेंद्र मौधी जी ने कहा दो करोड युवाओं को हम रोजगार देंगे जूट बोला जो अमीर घर के लड़के होते हैं लड़किया होती हैं वो अप्रेंटेशिप करते हैं शब्द आपने सुना होगा उनको ट्रेनिंग के लिए एक महीना, दो महीना, छे महीना बड़ी-बड़ी कंपनियों में भेजा जाता है उनको पैसा मिलता है और ट्रेनिंग मिलती है हिंदुस्तान में गरीब लोग अप्रेंटेशिप नहीं कर सकते सिरफ अमीर लोग अप्रेंटेशिप कर सकते हैं सिरफ अमीर लोग अपने बच्चों को प्राइवेट सेक्टर में पब्लिक सेक्टर में अप्रेंटेशिप करवा सकते हैं हमने पहले रोजगार का अधिकार दिया मन्रेगा दिया गाउं में जो भी मज़़ूरी करते थे उनको हमने रोजगार की गैरंटी दी अब हम हिंदुस्तान के हर युवा को अप्रेंटिशिप की गैरंटी देने जा रहे हैं अप्रेंटिशिप कानून क्या कहता है कि अगर हिंदुस्तान का कोई भी युवा शिक्षित युवा अगर अप्रेंटिशिप चाहता है तो प्राइवेट कंपनियों में पब्लिक सेक्टर युनिट में सरकारी कंपनियों में सरकारी ओफिसिज में उसको एक साल की अप्रेंटिशिप और एक लाख रुपय हिंदुस्तान की सरकार देगी और फिर अगर वो युवा अच्छी तरह काम करेगा एक साल के अंदर अच्छा काम करेगा एक लाख रुपय तो मिलेंगे ही मिलेंगे मगर फिर उसके बाद उसको नौकरी भी मिल सकती है भाईयों और बेनों 30 लाख सरकारी पोस्ट हैं नोकरियां है 30 लाख नरेंद्र मोदी जी ने उनको खाली रखा अपने जो 20-25 मित्र हैं उनके उनकी मदद करने के लिए हम दो काम करने जा रहे हैं पहला काम 30 लाख सरकारी रोजगार आपके हवाले करने जा रहे है और दूसरा काम और ये सुनकर करोणों लोगों के दिल में खुशी आएगी जो ठेकेदारी प्रता है कॉंट्रैक्ट लिबर है उसको हम पिएस्यूज में और सरकार में खतम करने जा रहे हैं अब हिंदुस्तान में अगर कोई सरकार में काम करेगा तो वो कॉंट्रैक्ट से ठेकेदारी से नहीं करेगा उसे पर्मनन जौब पर्मनन जगे दी जाएगी उसे पेंशन दी जाएगी और उसके और उसके परिवार की रक्षा होगी चोथा काम नरेंद्र मोधी जी ने किसानों से साफ कह दिया आपका कर्जा माफ नहीं होगा आप आतंकवादी हो और आपको सही MSP नहीं देंगे हमारी सरकार आएगी कानूनी MSP, कॉंग्रेस पार्टी हिंदुस्तान के किसानों के लिए लागू कर देगी और अगर नरेंद्र मोधी अगर नरेंद्र मोधी कर्जा माफ कर सकता है तो कॉंग्रेस पार्टी फिर से किसानों का कर्जा माफ करके आपको दिखा देगी तो ये ये मैं आपसे कहने आया था कि देखिए जितना उन्होंने 20-25 लोगों को दिया उतना हम हिंदुस्तान के करोडों लोगों को देंगे और आकरी बात आकरी बात राजिस्तान में उत्तर प्रदेश टमिलनाडु हिंदुस्तान का हर प्रदेश अपने युवाओं को सेना में भेशता था सेना गैरंटी देती थी कि अगर आपको कुछ हुआ कुछ भी हुआ हिंदुस्तान की सरकार आपकी देखबाल करेगी शहीद का दर्जा देगी पेंशन देगी अगर आप शहीद हुए आपके परिवार को कॉम्पनसेशन मिलेगा आपकी पेंशन उनको मिलेगी कैंटीन मिलेगी ये वाइदा हिंदुस्तान की सरकार हिंदुस्तान के जवान से करती थी ये वाइदा नरेंद्र मोदी ने अगनिवीर बना कर ये वाइदा तोड़ा है और ये अगनिवीर स्कीम जो है बाई और बेनो ये आर्मी को नहीं चाहिए थी ये आर्मी ने नहीं कहा कि हमें अगनिवीर चाहिए ये नरेंद्र मोधी जी ने PM आफिस से अगनिवीर योजना लागू की है जैसे हमारी सरकार आईगी अगनिवीर योजना को हम रद कर देंगे और जो पहले ग्यारंटी हमारे जवानों को दी जाती थी शहीद का दर्ज, दर्जा, पेंशन, कैंटीन ये हम एक बार फिर हमारे जवानों को देने जा रहे हैं आप सब यहां आए, गर्मी में आए, दिल से आपका धन्यवाद करता हूँ भाईयों और बहनों, ये चुनाओ समिधान को और लोकतंत्र को बचाने वाला चुनाओ है ये चुनाओ, 90% वालों का चुनाओ है, पिछडों का, दलितों का, अधिवासियों का, गरीब जनरल कास का एक तरफ, अधानी जी और हिंदुस्तान के बड़े-बड़े अरपती, नैशनल मीडिया पूरा का पूरा धन उनके हाथ में, कॉंग्रेस पार्टी के बैंक अकाउंट बंद कर दिये, एलेक्टोरल बॉंड से, दबाव डाल कर, हफ्ते बाजी करकर, बीजेपी ने हिंदुस्तान के बड़े-बड़े उधियोग पतियों से पैसा लिया है ये चुनाओ गरीब और बाइस पच्चिस अरब पतियों के बीच में चुनाओ है, कॉंग्रेस पार्टी को जिताइए, हमारे यहां जो कैंडिडेट हैं, उनको भारी बहुमत से जिताइए, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जैहिन